नमस्कार, देख रहे हैं jyotish zara hatke rahu का महापरिवर्तन। चर्चा करेंगे आज वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों के लिए राहु का परिवर्तन जो कि पंचम भाव में हो रहा है, 30 अक्टूबर 2023 से 18 मई 2025 तक, वह क्या फल देने वाला है। पंचम भाव हमारे जीवन के मूल घटनाओं के कारक भाव के रूप में जाना जाता है, जहां का नैसर्गिक कारकत्व सूर्य के साथ कनेक्ट होता है। पिता के लिए ठीक नहीं है वृश्चिक राशि। पंचम भाव में राहु का पदार्पण, स्थान जहां बैठा है वहां के अनुसार जो फल। मित्रों, ज्योतिष में एंगलवय है सब कुछ। मैंने पिता से शुरू किया पंचम में बैठे राहु को, क्योंकि ये आप पर असर करेगा। वृश्चिक वालों के लिए पिता से संबंधित कुछ अप्रिय समाचार प्राप्त हो सकते हैं। अगर पिता वृद्धावस्था में है तो आप पिता के ख्याल को बढ़ा दें, पिता का केयर बढ़ा दें। पंचम में बैठ करके आपके लाभ स्थान पर भी निगाह डालेंगे, उसका असर मैं बताऊंगा। लेकिन यह आपके शिक्षा और संतान का भी भाव होता है। तो अगर आप वृश्चिक राशि के विद्यार्थी हैं तो पढ़ाई से संबंधित कुछ गलत फैसले हो सकते हैं, जिन पर बाद में आपको 18 महीने बाद पछताना पड़े, लेकिन तब तक चिड़िया चुग गई खेत। कोई समझाएगा तो भैया राहु बैठा है तो काहे समझेंगे, क्या कह देंगे, अरे चला चला बहुत देखे तोहरे ऐसा, चला बहुत आया समझावे खातिर, जा, अरे जरत वही है कि ये सब भाव आते हैं और हम अनसुना कर देते हैं, किसी के समझाने को अनदेखा कर देते हैं, किसी के बताने को। तो आपके फैसले शिक्षा के क्षेत्र में गलत हो जाएंगे। प्रेम भाव है उसमें विकार आ जाएगा। आपका किसी के साथ प्रेम संबंध स्थापित हो रहा है, आपकी राशि वृश्चिक है तो उसमें विकार आ जाएगा, उसमें दुराव आ सकता है। आपके मन में अपनी प्रेमिका अथवा प्रेमी को लेकर के दुर्भाव आ सकता है, गलत भाव आ सकता है। हालांकि उस भाव का कोई बेस नहीं होगा, ये भी बता देता हूं, क्योंकि राहु बेसलेस है, राहु अपर लेवल है, लेकिन अब आ गया तो आ गया। तो आने वाले 18 माह वृश्चिक राशि वालों को प्रेम प्रसंगों के मसले पर कदम फूंक फूंक के रखना होगा, दिल से नहीं दिमाग से चलना होगा। दृष्टि पंचम में बैठकर पहली पांचवी दृष्टि आपकी कुंडली के नवम भाव को देखेंगे। यात्रा, धर्म क्षेत्र, धार्मिकता, शक्तिपीठों की यात्रा आदि ये कराएंगे। शेरावाली के दरबार आप जाएंगे, आप कांगड़ा देवी जाएंगे, आप भद्रकाली माता जाएंगे, आप कड़ा धाम जाएंगे, आप मैहर जाएंगे, आप विंध्यवासिनी माता के मंदिर जाएंगे, आप ज्वाला देवी जाएंगे। ये शक्तिपीठ जो है, आप इन जगहों पे जाने के बारे में सोचेंगे, विचार करेंगे। राहु की दृष्टि नवम पर है, राहु की दृष्टि नवम पर है, आपके लिए ऐसा विचार आ सकता है। एकादश भाव को राहु देख करके जल्दी अमीर बनने के लिए विचार कराएंगे। आप काम पर बहुत कंसंट्रेट करेंगे, तो बहुत हद तक पॉसिबल है कि आप प्रेम को साइड करके, पंचम को साइड करके एकादश के विषय में सोचें, क्योंकि एकादश भाव पर जो इनकी दृष्टि है वहाँ पे कन्या राशि है और धन के मामलों में बुध एक नंबर का ग्रह होता है, मैंने पहले भी वीडियोस में बताया है। तो बहुत हद तक संभव है 90-95% कि प्रेम से उपजा विषाद अमृत बन जाएगा बिजनेस के मामले में, धन के मामले में, पैसे के मामले में। Out of turn promotion, career में उछाल, बड़ा स्टार्टअप का विचार, बड़ी सोच के साथ आगे बढ़ना, सप्तम दृष्टि का प्रभाव है ये।
शेयर बाजार, लॉटरी, एडॉप्टेशन आदि क्षेत्रों से अकस्मात चल अचल संपत्ति की प्राप्ति की संभावना। लंबी यात्रा से सुखद एहसास। नवम दृष्टि से आपकी राशि को देखेंगे, वृश्चिक राशि को देखेंगे, थोड़ा गुस्सा बढ़ जाएगा। बीपी के पेशेंट हैं, ब्लड प्रेशर बढ़ेगा। अकस्मात किसी बड़ी मुसीबत में जा सकते हैं। आपके लिए कुछ प्रभाव अचानक किसी निगेटिव स्थिति में आता है। दिमाग पर इसका असर रहेगा, क्योंकि वृश्चिक राशि है, चंद्रमा सोच को प्रभावित करता है। चंद्रमा आपका अगर वृश्चिक राशि में है, विशाखा नक्षत्र है तो थोड़ा बहुत बचाव हो जाएगा, लेकिन अगर अनुराधा नक्षत्र है तो मैटर थोड़ा गड़बड़ हो सकता है। शनि का प्रभाव जुड़ जाएगा। शनि आपके लिए कुछ निगेटिव परिणाम दिखाएगा। ज्येष्ठा में रहेगा तो फिर भी थोड़ा बेटर रहेगा। तो लग्न को देखकर, राशि को देखकर ज्यादा निगेटिव नहीं है, तो प्रकारांतर से थोड़ा पॉजिटिव है। अगर आप मैच्योर हैं, मतलब आप 30-35 प्लस पे हैं, आपकी राशि वृश्चिक है, तो आप नवम दृष्टि वाले दोषों से बच सकते हैं। ये इसका पॉजिटिव एंगल हमने बताया, क्योंकि नवम दृष्टि से दिमाग पर प्रभाव पूरा पड़ेगा इनका। इसको बैलेंस करके चलना होगा, सिंसियरिटी दिखानी होगी, मैच्योरिटी दिखानी होगी। बड़ों से सलाह मशवरा करने में बिल्कुल संकोच न करिएगा। सोच लीजिए, पूछ लीजिए, समझ लीजिए और फिर करिए, आपके लिए अनुकूलता रहेगी। तो चीज़ें बड़ी मैच्योर सी चल रही हैं एक तरह से। तो अनुकूल परिणाम लग्न के साथ इसका जुड़ जाता है। तो ओवरऑल निष्कर्ष जो निकलता है वृश्चिक का, वो संतुलित निष्कर्ष निकलता है।
एक प्रेम वाला मैटर थोड़ा सा गड़बड़ किया है, लेकिन अब क्या कर सकते हैं, जो है वो तो है ही है। आप बृहस्पति प्रधान हैं तो सब अच्छा अच्छा हो जाएगा और इसमें ज़्यादा वही फंसेगा और बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो वृश्चिक वाले 1.5-2 सालों के लिए अपनी लव लाइफ से थोड़ा सा साइड हट जाइएगा। ये मेरी आपको बहुत प्यारी सी सलाह है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, thank you so much. इसके दुष्प्रभाव से बचने के लिए, मीन के राहु के दोषों से बचने के लिए गायत्री मंत्र की उपासना, माता पिता की सेवा, गौ उपासना, पूर्ण सात्विकता बहुत शुभ रहेगा। धन्यवाद, नमस्कार, जय श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi ji ने अपने 13 वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।